सवाल यह है कि आखिर अस्पताल इतने लापरवाह क्यों हो जाते हैं? अस्पताल में क्यों होती है लापरवाही? क्या डॉक्टरों की कमी है? कुछ कमी तो जरूर है, ये हम भी मानते हैं। कभी हड़ताल से मरीज परेशान हैं तो कभी लापरवाही से, और यही वजह है कि जिस दर्द से मिलनी चाहिए लोगों को दर्द से निजात, उसी दर्द से मिल रहा है लोगों को दर्द।
एक छोटी सी भी चूक पड़ सकती है जिंदगी पर भारी। अस्पतालों में तैनात हैं कर्मचारी, फिर क्यों होती है लापरवाही? कहीं वार्ड बॉय करता है सर्जरी तो कहीं स्वीपर कर रहा है इलाज। दर्द बढ़ता ही गया ज्यों ज्यों दवा की। जी हां, हम बात कर रहे हैं rajasthan प्रदेश के अस्पतालों की, जहां स्वास्थ्य योजनाओं की बाढ़ सी आई हुई है। पहले मुख्यमंत्री जननी शिशु सुरक्षा योजना, अस्पतालों में निःशुल्क इलाज और अब मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना। यानी इन योजनाओं की माने तो सरकार स्वास्थ्य को लेकर जनता पर मेहरबान है और सरकार के नुमाइंदे और उनकी पार्टी इन्हीं योजनाओं की नाव पर सवार होकर आगामी चुनाव की वैतरणी को पार करने की कोशिश में जुटी है। लेकिन उन्हें शायद इसका एहसास नहीं कि उनके इस नाव में कुछ छेद भी हैं जो उन्हें डुबा सकते हैं। सरकार ने करोड़ों रुपए स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च किए, लेकिन अगर जनता का दर्द कम होने के बजाय बढ़ता ही जाए तो भला ऐसी योजनाओं का क्या। साल के ज्यादातर दिनों में rajasthan के अस्पतालों में हड़ताल ही होती रहती है। कभी रेसिडेंट डॉक्टरों की, कभी नर्सिंग कर्मियों की, तो कभी रेडियोलॉजिस्ट की, जो इन योजनाओं की हवा ही निकाल देती हैं। इसके अलावा अस्पताल में बरती जाने वाली लापरवाही भी लोगों की जान तक ले लेती है। कभी दर्द बढ़ने पर पता चलता है कि मरीज के पेट में कैंची ही छूट गई, तो कभी ऑपरेशन थिएटर में वार्ड बॉय ही कर देता है सर्जरी। और हद तो तब हो जाती है जब एक स्वीपर ही इलाज करने के चक्कर में काट डालता है एक नन्हे बच्चे की उंगली। भला एक स्वीपर जो हमेशा सफाई के कामों के कारण गंदगी से घिरा रहता है, कैसे कर सकता है किसी का इलाज? अगर गंदगी के कारण मरीज को इंफेक्शन हो जाए तो जा सकती है उसकी जान। लेकिन इन लापरवाहियों पर सरकार आंखें मूंदे रहती है। क्या rajasthan में हो गई है डॉक्टरों की कमी? सूबे में कुल आठ हजार सात सौ पचास पोस्ट सैंक्शन हैं, जबकि पैंसठ सौ डॉक्टरों की ही भर्ती है। बाकी पोस्ट में से करीब बारह सौ डॉक्टरों की भर्ती की प्रक्रिया चल रही है। डॉक्टर अपने काम पर ध्यान दें, इसके लिए सरकार ने तेरह हजार का इंसेंटिव भी बढ़ा दिया।
प्रोबेशन पीरियड को भी दो साल से घटाकर एक साल कर दिया। और तो और रिटायर्ड डॉक्टरों को भी ड्यूटी पर बुलाया जा रहा है ताकि प्रदेश की स्वास्थ्य सेवाएं सुधर जाएं। लेकिन बावजूद इसके बहुत सारी दिक्कतें हैं। पुरानी व्यवस्था ही दुरुस्त हो जाए तो बहुत है। सरकार को भी शायद एहसास है कि सुविधाएं बेहतर करने पर प्रदेश की भोली जनता खुश नहीं होगी, उसे नई योजना ही पोलिंग बूथ तक ला सकती है। इसीलिए नई योजनाओं पर ही सूबे के रहनुमाओं का पूरा ध्यान है। Sahara news bureau.